नमस्कार बहुत स्वागत है आपका बिहारी नूज में मैं रतन सेन भारती आज हम बात करेंगे बिजली की नई दरों के बाले में बिहार में नए साल में बिजली दरों में बढ़ोतरी किये जा सकते हैं बतातें कि बित्रन प्रनाली के प्रस्ताब को बिहार बिधूत बिनियामक आयोग ने मंजूर कर लिया है बतातें कि यह प्रस्ताब इसी साल नवंबर महिनी में दिये गए थे जिसके बाद अभी आता है कि अगले साल बिजली उन भोकताओं को अब ज्यादा पैसा देना पड़ सकता है हालांकि अभी तक यह डिसाइड नहीं हुआ है कि बिजली की नई दर में कितना पैसा यानि कितना जो है किराया बढ़ाएगा और उसमें क्या बढ़ोतरी की दर जो होगी जाएगी और मार्च में अयोग नई बिजली की दरों की गोशना कर देगी बताजय कि प्रदेश में नई बिजली की दर एक अपरेल 2022 से लागू हो जाएगी बिजली कमपनियों की तरब से दिये गए प्रस्ताव में अब आम लोगों से राय ली जाएगी इसमें नौर्थ 2022 को आम लोगों की राय सुनी जाएगी इधर 21 जनवरी को पुर्णिया जिला सम्हार नाला है तो 28 जनवरी को बेतिया सम्हार नाला में आम लोगों की राय सुनी जाएगी इधर 3 फरवरी को भागलपुर जिला सम्हार नाला है परिसर में आम लोगों की राय सुनी जाएगी इ परतमान में जिस प्रसताप को लेकर बात हो रहा है वह उसी प्रमपरा के तहत है यानि कि ट्रांस्पीटर कमपनी की और से बिहार अस्टेट पावर ट्रांस्मिस्टन कम्पनी लिमिटेड विहार गृड कम्पनी लिमिटेड और अस्टेट लोड डिस्पैच सेंटर ने अलग-अलग आज का दायर की है जब कि घरेलू बेपसाहिक और और द्योगिक स्रेनी के भुक्ताओं को बिजली दर तै करने के लिए नौर्थ वा सौथ विहार पावर डिस्टिबिशन कंपनी लिम्टिड ने अलग-अलगी आज का दायर की है कंपनी ने घरे लूग गैर घरे लूग और द्योगिक सहीच सविस रेनी के फिक्स चार्ज में 10 फिज़ी तक ब्रिधी का प्रस्ताब रखा है ऐसे में इस वार जो प्रस्ताब कंपनी की तरफ से सरकार को दिया गया है उसमें कई तरह के बदलाब हैं जैसे कि सहरी घरे लूग वक्ताओं के सलाइब में 3 के बदले 2 कर दिया गया है इसमें सुन से लेकर 100 उनिट तक पहला सलाइब बनाया गया है जबकि दूसरा सलाइब 101 सलगी है कंपनी की तरफ सेuld कर दिया गया है कंपनी की तरफ से-ई-द्रीड के लिए कि एनाव को लेकर यह कहा गया है कि चोटा कमपनियां ऐल टी है फूर में तुन आप लूजो के एक होने अब और टोकारने हैं कर पम किया होनी करने के तहब होतके है तो ऐसे में अब देखना है कि लोगों की तरफ से कितनी क्या राय आती है और कितने प्रतिसत की बिर्दी हो पाती है बिहार और बिहार से जोड़ी और भी ऐसे इंग ख़वरों के लिए बने रहें बिहारी नियोच के साथ मुझे जय जाजात धन्यबाद